हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम Rajasthan के दुर्ग पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने 33 दुर्ग पढ़ लिए हैं। लास्ट दुर्ग हमने पढ़ा था तिजारा का किला अलवर। अगला दुर्ग आता है लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर। ये भरतपुर के उत्तर पश्चिम में स्थित है और इस किले का जो निर्माण करवाया था वो 1733 में सूरजमल जाट द्वारा करवाया गया था और ये अपनी विशिष्ट स्थापत्य और अजेयता के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि इसे अंग्रेज कभी जीत भी नहीं पाए थे। तो निर्माता था इसका सूरजमल जाट 1733 में और ये नवीनतम दुर्ग है। इसका मतलब है कि ये दुर्ग निर्माण परंपरा का आखिरी दुर्ग है। दुर्ग बनना स्टार्ट हुए थे, उसके बाद का ये लास्ट दुर्ग है दुर्ग निर्माण परंपरा का। लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर जो है ये आखिरी दुर्ग है। इसकी विशेषताएं क्या हैं? इसके चारों तरफ गहरी खाइयां हैं, इसलिए ये कौन सी श्रेणी में आता है? खाइयां हो तो ये खैसे खाई तो पारिक श्रेणी में आता है लोहागढ़ दुर्ग। और इसमें मोती झील से सुजान गंगा नहर द्वारा पानी आता है। और मोती झील कौन सी नदी पर बनी हुई है? रूपारेल नदी पर मोती झील बनी हुई है। अब आप इसमें देखिए बुर्ज कौन कौन से हैं। इसमें जवाहर बुर्ज है, फतेह बुर्ज है, कचहरी कला है, किशोरी महल है, कोठी खास है, महल खास, लक्ष्मण मंदिर और गंगा मंदिर इसमें बने हुए हैं। तो याद रखना जवाहर बुर्ज, फतेह बुर्ज, कचहरी कला, किशोरी महल, कोठी खास और महल खास, लक्ष्मण मंदिर और गंगा मंदिर, ये सब किसमें बने हुए हैं? लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में, जिसे कि मिट्टी का किला भी कहा जाता है। फिर इसके बाद आता है अष्ट धातु के किवाड़, यहाँ पर लगे हुए हैं लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में अष्ट धातु के किवाड़ लगे हुए हैं, जो कौन लाया था? जवाहर सिंह जो था भरतपुर का शासक, वो दिल्ली के लाल किले से अष्ट धातु के किवाड़ लाकर ये लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में लगवाए थे। दादी खा का महल भी भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग में स्थित है, वजीर की कोठी भी स्थित है। तो याद रखना दादी खा का महल और वजीर की कोठी भी लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में स्थित है। इसका परकोटा जो है लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर का मिट्टी का बना हुआ था, जिस पर तोप के गोले बेअसर रहते थे। याद रखना मिट्टी का परकोटा बना हुआ था लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर में, जिस पर क्या होता था? तोप के गोले बेअसर रहते थे। इसे अजय दुर्ग कहा जाता है क्योंकि लॉर्ड लेक द्वारा इस पर 5 बार आक्रमण किया गया था, लेकिन हर बार विफल। 1805 में लॉर्ड लेक द्वारा महाराजा रणजीत सिंह द्वारा, जो भरतपुर के शासक थे उस समय महाराजा रणजीत सिंह, उस उनके द्वारा अंग्रेजों के विद्रोही आनंद राव मराठा होलकर को शरण देने के कारण लॉर्ड लेक द्वारा भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग पर 5 बार आक्रमण किया गया था 1805 में, लेकिन ये हर बार विफल रहे थे। इस कारण लॉर्ड लेक ने जब इस किले को वो जीत नहीं पाए तो लॉर्ड लेक ने अंत में इस, इसकी नींव में बारूद भरकर इसे उड़ाने का प्रयास किया था, लेकिन ये फिर भी नहीं उड़ पाया। और इस किले के बाहर चारों ओर 100 फीट चौड़ी और 60 फीट गहरी खाई है, जिसमें पानी प्रवाहित होता रहता है। और इसके बाहर चारों ओर मिट्टी से बनी ऊंची ऊंची दीवारें हैं, जिस पर क्या होता था, तोप के गोले भी बेअसर रहते थे। और इसके अंदर भरतपुर के जाट राजाओं का जो राज्याभिषेक समारोह होता था वो कौन से बुर्ज में होता था, तो याद रखिएगा लोहागढ़ दुर्ग भरतपुर के कौन से बुर्ज में जाट राजाओं का राज्याभिषेक समारोह होता था? तो जवाहर बुर्ज में भरतपुर के जाट राजाओं का राज्याभिषेक समारोह होता था। इसके बारे में एक कहावत प्रसिद्ध है भरतपुर के लोहागढ़ दुर्ग के बारे में, याद रखिएगा, आठ फिरंगी नौ गोरा, लड़े जाट का दो छोरा। आठ फिरंगी नौ गोरा, लड़े जाट का दो छोरा। ये दो छोरा कौन है यहाँ पर? दुर्जन लाल और माधो सिंह। तो ये कहावत कौन से दुर्ग के बारे में प्रसिद्ध है? भरतपुर दुर्ग के बारे में याद रखना। आठ फिरंगी नौ गोरा, लड़े जाट का दो छोरा। तो जाट वंश कहाँ से था? भरतपुर वंश से। तो याद रखना, जाट नाम आ गया तो दुर्जन लाल और माधो सिंह, तो ये दो छोरे हैं। और ये कहावत किसके लिए प्रसिद्ध है? आठ फिरंगी नौ गोरा, लड़े जाट का दो छोरा, भरतपुर दुर्ग के बारे में प्रसिद्ध है। फिर अगला दुर्ग आता है आपके बयाना दुर्ग भरतपुर। बयाना दुर्ग भरतपुर का जो निर्माण करवाया था वो करवाया था विजयपाल यादव ने। बयाना दुर्ग भरतपुर का निर्माण जो करवाया था वो करवाया था विजयपाल यादव ने। और इसके उपनाम क्या क्या हैं, कौन कौन से नामों से ये प्रसिद्ध हैं? विजय मंदिर गढ़, शोणितपुर दुर्ग, बाणासुर दुर्ग, बादशाह दुर्ग या बाणपुर तथा श्रीपुर भी इसे कहा जाता है। याद रखिएगा, श्रीपुर भी इसे कहा जाता है। इसके उपनाम है विजय मंदिर गढ़, शोणितपुर दुर्ग, बाणासुर दुर्ग या बाणपुर दुर्ग, बादशाह दुर्ग, विजयगढ़ और इसे श्रीपुर भी कहा जाता है। श्रीपुर दुर्ग के नाम से भी इसे जाना जाता है और विजयगढ़ भी इसे कहते हैं। बयाना का प्राचीन नाम क्या था? बयाना का प्राचीन नाम था शोणितपुर क्षेत्र या भादानक क्षेत्र। इसका प्राचीन नाम था शोणितपुर क्षेत्र या भादानक क्षेत्र। तो याद रखिएगा, निर्माता है विजयपाल यादव, बयाना दुर्ग भरतपुर के। उपनाम है इनके विजय मंदिर गढ़, शोणितपुर दुर्ग, श्रीपुर या विजयगढ़, बादशाह दुर्ग या बाणासुर दुर्ग। और बयाना का प्राचीन नाम है शोणितपुर क्षेत्र या भादानक क्षेत्र। विशेषताएं क्या है इसकी? विजय स्तंभ बना हुआ है यहाँ पर बयाना के दुर्ग में, जो कि Rajasthan का प्रथम विजय स्तंभ है। याद रखना, Rajasthan का प्राचीनतम विजय स्तंभ बयाना दुर्ग भरतपुर में बना हुआ, जिसका निर्माण किसने कराया था? समुद्रगुप्त ने करवाया था। इस दुर्ग में समुद्रगुप्त द्वारा खड़ा किया गया विजय स्तंभ है, जो कि Rajasthan का पहला विजय स्तंभ है। भीमलाट स्तंभ बना हुआ इसमें, जो कि एक दुर्ग के भीतर, इस दुर्ग के भीतर एक ऊंची लाट या स्तंभ है, जिसे कहते हैं भीमलाट स्तंभ। लोधी मीनार, सादुल्ला सराय या सराय सादुल्ला, अकबरी छतरी और जहांगीरी दरवाजा इस बयाना दुर्ग भरतपुर में बने हुए हैं। भीमलाट स्तंभ बयाना दुर्ग भरतपुर, लोधी मीनार बयाना दुर्ग भरतपुर, सराय सादुल्ला, अकबरी छतरी और जहांगीरी दरवाजा। इस बयाना दुर्ग भरतपुर में उषा मंदिर बना हुआ था, जिसका निर्माण रानी चित्रलेखा द्वारा करवाया गया था। उषा मंदिर बयाना दुर्ग भरतपुर में बना हुआ था, जिसका निर्माण रानी चित्रलेखा ने करवाया था। और इल्तुतमिश ने उस उषा मंदिर को तुड़वाकर वहां पर मस्जिद बनवाई और नाम रखा उषा मस्जिद। तो याद रखना, उषा मंदिर या उषा मस्जिद कौन से दुर्ग में है? बयाना के किले भरतपुर में। फिर आता है डीग का किला भरतपुर। इसमें इसका निर्माण किसने करवाया था? बदन सिंह जाट द्वारा 1730 में इसका निर्माण करवाया गया था। डीग के किले भरतपुर का निर्माण बदन सिंह जाट द्वारा 1730 में करवाया गया था। विशेषताएं क्या है? लखा बुर्ज बना हुआ है डीग के किले भरतपुर में।
जल महल बने हुए जो कि बदन सिंह द्वारा निर्मित करवाए गए थे और जल महलों की नगरी भी किसे कहते हैं? डीग भरतपुर को जल महलों की नगरी कहा जाता है। किसको कहते हैं? जल महलों की नगरी। डीग भरतपुर को जल महलों की नगरी कहा जाता है। फिर आता है बेर का किला, ये भी भरतपुर में है। बेर का किला, बेर का किला भी भरतपुर में है। फिर आता है अड़तीसवां किला अपने आमेर का किला या आमेर दुर्ग जयपुर, आमेर दुर्ग जयपुर। इसका जो है सर्वप्रथम कछवाहा शासक धोला राय जो था उसके पुत्र थे काकिल देव। कछवाहा राजकुमार धोला राय के पुत्र काकिल देव ने 1036 ईस्वी में आमेर के मीणा शासक भुट्टो से यह आमेर दुर्ग छीना था। याद रखिएगा, कछवाहा राजकुमार धोला राय के पुत्र काकिल देव ने, धोला राय जो थे इनके पुत्र काकिल देव ने 1036 ईस्वी में आमेर के मीणा शासक भुट्टो से ये दुर्ग छीना था। याद रखना, मीणा, मीणा शासक भुट्टो से ये दुर्ग छीना था। 1036 ईस्वी में आमेर के मीणा शासक भुट्टो से आमेर दुर्ग किसने छीना था? धोला राय के पुत्र काकिल देव ने। फिर उसका पुनर्निर्माण किसने करवाया था? मानसिंह प्रथम ने। इनके काल में इस दुर्ग में अनेक निर्माण हुए थे और 1707 में मुगल सम्राट बहादुर शाह प्रथम ने इसे कुछ समय के लिए अपने अधिकार में ले लिया था और इसका नाम क्या रखा था? मोमिनाबाद। तो याद रखना, मोमिनाबाद किस दुर्ग का नाम है? आमेर दुर्ग जयपुर को मोमिनाबाद कहा जाता है, जो कि बहादुर शाह जफर द्वारा इसका नाम, बहादुर शाह प्रथम ने इसका नाम मोमिनाबाद रखा था। और इसमें मिर्जा राजा जयसिंह ने सेम्फ्रॉन गार्डन अर्थात केसर क्यारी या केसर बाग इसमें बनवाया था। ये लिखा हुआ है यहाँ पर केसर क्यारी या केसर बाग, जिसे सेम्फ्रॉन गार्डन कहा जाता है, बनवाया था मिर्जा राजा जयसिंह ने। और अभी ये जो है आमेर दुर्ग, ये पर्यटन विभाग के पास है और यहाँ पर सायकाल पे लाइट एंड साउंड शो चलता है। तो देखिए आप, पुनर्निर्माण या अनेक निर्माण इसमें किसने कराए थे? मानसिंह प्रथम ने और कछवाहा राजकुमार धोला राय के पुत्र काकिल देव ने 1036 ईस्वी में आमेर दुर्ग को मीणा शासक भुट्टो से छीना था। प्राचीन नाम क्या है इसके? अम्बरीश, आम्बेर या आमेर। याद रखना, प्राचीन नाम है आमेर के किले के अम्बरीश, आम्बेर या आमेर। इसके अंदर क्या क्या स्थित है, विशेषताएं क्या है इसकी? मुगल गार्डन बना हुआ है, केसर क्यारी या केसर बाग बना हुआ है जिसे सेम्फ्रॉन गार्डन कहते हैं और इसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया था। मावठा झील बनी हुई है, शीश महल है, सुख महल है, सुख मंदिर है, सुहाग मंदिर है, जस मंदिर और शीला माता मंदिर बने हुए हैं। याद रखना, मुगल गार्डन, केसर क्यारी जिसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया था, सेम्फ्रॉन गार्डन भी इसे कहते हैं, केसर बाग भी इसे कहा जाता है, मावठा झील, शीश महल, सुख महल, सुख मंदिर, सुहाग मंदिर, जस मंदिर और शीला माता मंदिर इसमें बने हुए हैं। फिर इसके अंदर आता है गणेश पोल या दरवाजा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आमेर दुर्ग में स्थित गणेश पोल जो ये दरवाजा जो है ये विश्व प्रसिद्ध प्रवेश द्वार है और ये 50 फीट तो ऊंचा है और 50 फीट ही ये चौड़ा है और इसका निर्माण जो है वो करवाया था मिर्जा राजा जयसिंह ने। गणेश पोल दरवाजे का निर्माण कराया था मिर्जा राजा जयसिंह ने और ये सभी दुर्गों के दरवाजों से सबसे सुंदर दरवाजा है, याद रखिएगा। आमेर दुर्ग का दरवाजा सभी दुर्गों के दरवाजों में से सबसे सुंदर दरवाजा है और इस इस द्वार के ऊपर चतुर्भुज गणेश की आकृति चौकी पर पद्मासन मुद्रा में विराजमान है, इसलिए इसे क्या कहा जाता है? गणेश पोल कहा जाता है। और इसी पर फ्रेस्को पद्धति से विभिन्न अलंकरण भी दर्शाए गए हैं। तो गणेश पोल या दरवाजा आमेर दुर्ग का है, जिसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया 1700 से 1743 के मध्य। और सभी दुर्गों के दरवाजों में से सबसे सुंदर दरवाजा आमेर दुर्ग का गणेश पोल दरवाजा है। फिर इसके अंदर सिंह पोल दरवाजा, जनाना महल, दीवाने आम, दीवाने खास और सैतीस कचहरी। याद रखना ये सैतीस कचहरी, सिंह पोल दरवाजा और गणेश पोल दरवाजा आमेर दुर्ग जयपुर में है। फिर आता है जयगढ़ दुर्ग जयपुर। जयगढ़ दुर्ग जयपुर का निर्माण करवाया था मिर्जा राजा जयसिंह ने और वर्तमान स्वरूप जो दिया था वो सवाई जयसिंह की देन है, अर्थात जयसिंह द्वितीय की। निर्माण तो कराया था जयगढ़ दुर्ग जयपुर का मिर्जा राजा जयसिंह ने और वर्तमान स्वरूप जो दिया था वो सवाई जयसिंह ने दिया था, जिसे जयसिंह द्वितीय भी कहा जाता है। और उपनाम क्या है इस जयगढ़ दुर्ग का? चिलय का टीला दुर्ग भी कहा जाता है, क्योंकि चिलय का टीला पहाड़ी पर यह निर्मित किया गया है, इसलिए इसे चिलय का टीला दुर्ग भी कहा जाता है। तो कौन सा दुर्ग चिलय का टीला पहाड़ी पर निर्मित है? तो याद रखिएगा जयगढ़ दुर्ग जयपुर चिलह का टीला पहाड़ी पर निर्मित दुर्ग है। अब आप देखिए इसके अंतर्गत क्या विशेषताएं हैं। पानी की टंकियां बनी हुई जयगढ़ दुर्ग में। इसके अंदर कौन सा बुर्ज बना हुआ है? दिया बुर्ज। याद रखना दिया बुर्ज जो है वो जयगढ़ दुर्ग में बना हुआ है, दिया बुर्ज। और फिर शस्त्रागार और कैदियों को रखने में इसका प्रयोग होता था जयगढ़ दुर्ग का। शस्त्रागार भी था ये और कैदियों को रखने में भी जयगढ़ दुर्ग का प्रयोग होता था। इसके अंदर एक अंतर्दुर्ग भी बना हुआ है जिसके जिसे कहते हैं विजयगढ़ी। याद रखना विजयगढ़ी दुर्ग कौन से दुर्ग के अंदर बना हुआ है? तो जयगढ़ दुर्ग के अंदर एक अन्य दुर्ग बना हुआ है जिसे विजयगढ़ी भी कहते हैं। तोप ढालने का कारखाना भी बना हुआ है जयगढ़ दुर्ग में। तोप ढालने का कारखाना भी जयगढ़ दुर्ग में बना हुआ है। और इसके अंदर एक तोप रखी हुई है, जयबाण तोप। याद रखना जयबाण तोप की एक विशेषता है, जयबाण तोप रखी हुई है जो कि एशिया की सबसे बड़ी तोप है। एशिया की ये सबसे बड़ी तोप है जयबाण तोप, ये एशिया की सबसे बड़ी तोप है। और इसकी मारक क्षमता कितनी है? 22 मील है इसकी मारक क्षमता। याद रखना एशिया की सबसे बड़ी तोप कौन से दुर्ग में रखी हुई है? तो जयगढ़ दुर्ग जयपुर में रखी हुई है। और एशिया की सबसे बड़ी तोप है ये और जयबाण तोप। और इसका निर्माण किसने कराया था? सवाई जयसिंह द्वितीय या जयसिंह द्वितीय ने करवाया था इसका निर्माण। जयबाण तोप जो है ये एशिया की सबसे बड़ी तोप है, जयगढ़ दुर्ग जयपुर में रखी हुई है। निर्माण करवाया था जयसिंह द्वितीय या फिर सवाई जयसिंह द्वितीय ने। और मारक क्षमता है इसकी 22 मील। फिर अंदर आता है इसके जयगढ़ दुर्ग में कौन कौन से दरवाजे या पोल बने हुए हैं। मुख्य प्रवेश द्वार तीन है इसके अंदर, तीन मुख्य प्रवेश द्वार हैं जयगढ़ दुर्ग जयपुर के अंदर, अवनी पोल, भेरू पोल और डूंगरी पोल। ये तीन पोल या दरवाजे हैं जयगढ़ दुर्ग जयपुर के अंदर, अवनी पोल, भेरू पोल और डूंगरी पोल। और एशिया की सबसे बड़ी तोप जो है जयबाण तोप, ये भी जयगढ़ दुर्ग जयपुर में रखी हुई है, जिसकी मारक क्षमता है 22 मील और निर्माण करवाता सवाई जयसिंह या फिर जयसिंह द्वितीय ने।
फिर आता है इसके अंतर्गत नाहरगढ़ सुदर्शनगढ़ दुर्ग जयपुर। नाहरगढ़ या सुदर्शनगढ़ दुर्ग जयपुर, इसका निर्माण करवाया था सवाई जयसिंह या फिर इसे जयसिंह द्वितीय भी कहा जाता है। सवाई एक तो थे मिर्जा राजा जयसिंह और उसके बाद आए सवाई जयसिंह या जयसिंह द्वितीय। तो निर्माण करवाया था सवाई जयसिंह या जयसिंह द्वितीय ने। और नाहरगढ़ सुदर्शनगढ़ दुर्ग का वर्तमान स्वरूप किसने दिया था? सवाई राम सिंह द्वारा दिया गया था। अठारह में इसे वर्तमान स्वरूप दिया गया था, अठारह सौ अड़सठ में, सॉरी, नाहरगढ़ सुदर्शनगढ़ दुर्ग को वर्तमान स्वरूप जो है अठारह सौ अड़सठ में सवाई राम सिंह द्वारा दिया गया था। फिर इसके अंतर्गत आता है इसके उपनाम क्या क्या है। उपनाम है इसके जयपुर का पहरेदार या मुकुट, जयपुर का मुकुट भी इसे कहा जाता है, जयपुर का पहरेदार भी इसे कहा जाता है। अरावली पर्वतमाला पर स्थित है ये दुर्ग जो कि जयपुर के मुकुट के समान है। निर्माण कराया था सवाई जयसिंह या जयसिंह द्वितीय ने और वर्तमान स्वरूप अठारह सौ अड़सठ में सवाई राम सिंह द्वारा इसे दिया गया था। फिर इसके अंतर्गत इसका उद्देश्य क्या था निर्माण कराने का नाहरगढ़ दुर्ग को? आक्रमण कार्यों पर नजर रखने के लिए नाहरगढ़ किले का निर्माण करवाया गया था। विशेषताएं क्या है इसकी? सुदर्शन या कृष्ण की मूर्ति बनी हुई है इसके अंतर्गत। जुजार नाहर भोमिया के नाम पर इस दुर्ग का नाम क्या रखा गया था? नाहरगढ़। जुजार नाहर भोमिया के नाम पर इस दुर्ग का नाम नाहरगढ़ रखा गया था। सवाई माधो सिंह द्वितीय द्वारा, याद रखना द्वितीय है यहाँ पर, सवाई माधो सिंह द्वितीय द्वारा अपनी नौ प्रेयसियों या पासवानों के लिए एक जैसे नौ महल निर्माण करवाए गए थे सवाई माधो सिंह द्वितीय द्वारा। तो आपसे पूछा जा सकता है नौ महलों वाला किला कौन सा है, तो नाहरगढ़ है। और नौ महल कौन कौन से हैं? चांद प्रकाश, सूरज प्रकाश, बसंत प्रकाश, फूल प्रकाश, ललित प्रकाश, लक्ष्मी प्रकाश, खुशहाली प्रकाश, आनंद प्रकाश और जवाहर प्रकाश। ये नौ महल है इसमें, याद रखना, चांद प्रकाश, सूरज, बसंत, फूल, ललित, लक्ष्मी, खुशहाली, आनंद और जवाहर। और इस नाहरगढ़ नाम किसके नाम पर पड़ा है? लोक देव थे ये नाहर सिंह भोमिया, जिनके नाम पर इसका नाम नाहरगढ़ रखा गया था। अब आता है इसकी आकृति जयपुर के मुकुट के समान है और जयपुर की ओर ये झांकता हुआ प्रतीत होता है। फिर आता है आपके फतेहपुर का किला, ये सीकर में है, निर्माण कराया था फतेह कायम खानी ने। विशेषताएं क्या है इसकी फतेहपुर के किले की? इसमें तेलिन का महल बना हुआ है और दौलत खां का मकबरा इसमें बना हुआ है। फतेहपुर का किला सीकर, निर्माता फतेह खां कायम खानी। विशेषताएं फतेहपुर के किले में तेलिन का महल बना हुआ है और दौलत खां का मकबरा बना हुआ है। फिर आता है लक्ष्मणगढ़ दुर्ग, ये सीकर में है लक्ष्मणगढ़ दुर्ग। राव राजा लक्ष्मण सिंह ने 1805 में बेड़ नामक पहाड़ी पर लक्ष्मणगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। सीकर में स्थित है लक्ष्मणगढ़ दुर्ग और राव राजा लक्ष्मण सिंह ने 1805 में बेड़ नामक पहाड़ी पर लक्ष्मणगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। फिर आता है मुकुंदगढ़ दुर्ग, झुंझुनू में स्थित है। मुकुंदगढ़ दुर्ग कहां पर स्थित है? झुंझुनू में। ये हो गए आपके आज के दुर्ग। लास्ट वीडियो, अगला वीडियो में अपन ये दुर्ग पूरा खत्म कर लेंगे, जिसमें आएगा चूरू का किला, चोमू का किला, तारागढ़ का किला, अजमेर गढ़ बीडली कहा जाता है, राजस्थान का जिब्राल्टर, इसे बिशप हेबर ने कहा था।
अकबर का किला अजमेर, टाडगढ़ अजमेर, केहरीगढ़ का किला, थापाकोट, मालकोट, खीवसर, किल्लोनगढ़, बिनादेसर का किला, सुजानगढ़, इंदौर का किला, दौसा का किला, असीरगढ़ का किला, कांकेड़ का किला और मांडलगढ़ दुर्ग तथा शाहबाद दुर्ग बारह, जिसमें नवल बाण तोप रखी हुई है। तो अगले वीडियो में आपके पूरा दुर्ग कंप्लीट हो जाएगा। आपको पसंद आए ये वीडियो तो इसे जरूर ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और मिलते हैं अगले वीडियो में नए दुर्ग के साथ। जय हिंद, जय भारत।